भीगे हुए काजू खाने के फायदे। भीगे हुए काजू खाने के फायदे। कोलेस्ट्रॉल कम करता है। काजू हेल्दी फैट, विटामिन और मिनरल्स का एक बेहतरीन सोर्स है, जो शरीर को हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है। इनमें पाए जाने वाला फैट स्टीयरिक एसिड से आता है और ब्लड कोलेस्ट्रॉल पर बहुत कम प्रभाव डालता है। हर सुबह खाली पेट थोड़ा मात्रा में भीगे हुए काजू खाने से शरीर में हाई कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम किया जा सकता है और हार्ट हेल्थ को भी कंट्रोल किया जा सकता है। हार्ट हेल्थ, अगर दिल के लिए हेल्दी फूड आइटम की बात करें तो नट्स में काजू पहले नंबर पर है। काजू में हेल्दी मोनो अनसैचुरेटेड फैट भरपूर होता है, जो शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कंट्रोल कर हार्ट को हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है। डायबिटीज, काजू में पाए जाने वाले पोषक तत्व उसे डायबिटीज रोगियों के लिए एक बेहतरीन स्नैक्स बनाती है। किसी भी दूसरे स्नैक की तुलना में ये नट्स कार्बोहाइड्रेट में कम और हेल्दी वसा से भरपूर होते हैं। इसका शरीर के ब्लड शुगर लेवल सीमित प्रभाव पड़ता है, जिससे ये डायबिटीज मरीजों के सेवन के लिए अच्छा होता है। डाइजेशन, भीगे हुए काजू खाने से आपके डाइजेशन पर भी अच्छा लाभ देखने को मिलता है। काजू में अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जो आपके पूरे पाचन में सुधार करता है और स्टूल पास करने को भी बढ़ावा देता है। जब आप काजू को रात भर भिगो कर खाते हैं तो यह फाइबर को नरम करने में मदद करता है, जिससे इसे पचाना आसान हो जाता है और अपच के कारण होने वाली परेशानियां कम हो जाती है। स्ट्रोक, भीगे हुए काजू खाने का एक बड़ा फायदा यह है कि यह स्ट्रोक की रोकथाम करने में मदद कर सकता है। काजू में मैग्नीशियम की मात्रा स्ट्रोक के खतरे को काफ़ी कम कर सकती है, जो आमतौर पर तब होता है जब एक वीक ब्लड सेल्स यानी वेसल टूट जाती है और ब्रेन में ब्लड फैल जाती है। हड्डियों के विकास में लाभदायक। काजू में मैग्नीशियम और कैल्शियम पाया जाता है, जो हमारी हड्डियों के विकास और उनकी मजबूती में लाभदायक होता है। मैग्नीशियम और कैल्शियम होने की वजह से ये हमारे शरीर को बीमार नहीं होने देता है। वजन की समस्या में इसके फायदे। काजू में मौजूद मैग्नीशियम की मात्रा हमारे शरीर के अंदर फैट और कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देती है। साथ ही काजू में पाए जाने वाला फाइबर हमारे शरीर के वजन को संतुलित रखने में मदद करता है। वैसे तो फाइबर कैलोरी के सेवन को कम करता है, पर क्योंकि काजू के अंदर कैलोरी की मात्रा के साथ साथ फैट और प्रोटीन की मात्रा भी अधिकतम होती है, इसीलिए इसके सेवन से आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है।
पुरुषों के लिए काजू खाने के फायदे। प्रोस्टेट कैंसर से बचाव करता है, आंखों की रोशनी बढ़ाता है क्योंकि इसमें विटामिन ए के और ई मौजूद होता है। टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने में भी मदद करता है, फर्टिलिटी बढ़ाने का काम करता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाकर बेहतर बनाता है जिससे खून की मात्रा भी बढ़ती है, वजन को बनाए रखता है। स्वस्थ दिमाग के लिए दरअसल काजू में मौजूद मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा आपके शरीर को कई फायदे प्रदान करती है, जैसे कि स्वस्थ दिमाग। मैग्नीशियम हमारे मस्तिष्क में रक्त प्रवाह की सहायता बनाता है, यानी कि सहायक करता है और मस्तिष्क में मौजूद चोट को दूर करने में भी बड़ा सहायक होता है। मैग्नीशियम के अंदर एंटी प्रेजेंट गुण भी होते हैं जो हमारे शरीर में मौजूद अवसाद को दूर करने में भी मदद करते हैं, जिससे हमारा दिमाग स्वस्थ रहता है। डायबिटीज में असरदार। काजू एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जो कि कई पोषक तत्वों और न्यूट्रिएंट्स से मिलकर बना होता है, जिनमें से एक होता है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम को हम डायबिटीज का दोस्त भी मानते हैं, यानी ये हमारे रक्त में मौजूद ग्लूकोज को संतुलित करने में हमारा मदद करता है और हमारे रक्त में ग्लूकोज को संतुलित करके डायबिटीज़ को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है।